हमारे आँगन की चिड़िया गोरैया आज विलुप्त होती जा रही है। इस गौरैया की प्रजाति को विलुप्त होने से बचाने के लिए Uttar Pradesh के हापुड़ जिले में गौरैया की उड़ान टीम जुटी हुई है। टीम के सदस्य घर घर जाकर गौरैयों के लिए कृत्रिम घोंसलों की स्थापना कर रहे हैं। टीम के सदस्यों का हौसला इस बात से बढ़ रहा है कि उनके द्वारा लगाए जा रहे निशुल्क कृत्रिम घोंसलों में न सिर्फ गौरैयाएँ वापस आ रही हैं, बल्कि उनमें वह अपने बच्चे भी दे रही हैं। हापुड़ जिले में आवास विकास कालौनी में रहने वाली गौरैया की उड़ान की सदस्य डॉक्टर रेणु देवी बताती है कि गौरैयों के संरक्षण के लिए चलाए जा रहे उनके इस अभियान में अब डेढ़ सौ से दो हजार लोग जुड़ चुके हैं। अब तक वह हापुड़ की कई कॉलोनियों में घर घर जाकर कृत्रिम घोंसले लगा चुकी हैं। इस काम में उनका साथ उनके पति ठाकुर दिनेश सिंह भी देते हैं। ठाकुर दिनेश सिंह ने बताया कि गोरैयों को संरक्षित करने के लिए वह पूरी जी जान से जुटे हुए हैं। इसमें कॉलोनी के बच्चों के अलावा अभिभावक, शिक्षक और कॉलोनी वासी भी साथ देते हैं। चिड़ियों के पानी पीने के लिए जगह-जगह उचित स्थानों पर पात्रों में पानी रखा गया है।
अ, जी अ, बिल्कुल हमारी गौरैया की उड़ान अ, के नाम से हम लोगों ने एक टीम का निर्माण किया है और अ, इसको हम लगातार अपने सकारात्मक सोच के साथ लगातार मिलकर के प्रयास कर रहे हैं और इसके अंतर्गत हम लोग कृत्रिम हाउस इस प्रकार के अ, मिट्टी के हैं या लकड़ी के हों या फिर वेस्ट मटेरियल से तैयार घर जिनमें वो अपना आवास बना सकती है, क्योंकि इस समय उसका जो सीजन चल रहा है वो ब्रीडिंग सीजन चल रहा है और इसीलिए हम लोगों ने इस अ, अभियान को इतने तीव्र गति से हम लोग इसको चला रहे हैं और जिसमें कि सकारात्मक परिणाम भी आ रहे हैं।
मेरा नाम प्रीति यादव है और हम कोरोना समय से इस कार्य को और प्रगति की तरफ बढ़ा रहे हैं और बस यही है कि जीव जंतुओं से प्यार करना और गौरैया जो लुप्त हो गई थी उसको अब और अच्छा भाई लोग भी जाने, ये हमारी फसलों के लिए भी अच्छी है, इसीलिए हम इसी पर आगे लगभग डेढ़ दो हज़ार लोग जुड़े हुए हैं इस।
कितना लोग जुड़े हुए हैं आपकी इस टीम?
अ, मेरा नाम दिनेश कुमार है। दरअसल ये जो अभियान है ये एक विलुप्त होती हुई चिड़िया है जिसका नाम गौरैया है, जिसे हम हाउस स्पैरो भी कहते हैं। उसको बचाने के लिए एक अभियान चलाया जा रहा है जिसको हम पिछले छः वर्षों से कर रहे हैं। लेकिन हमने जो इसको जो एक रफ्तार दी है वो कोरोना काल से दी है, क्योंकि कोरोना काल में हमारे पास समय था तो हमने इसके विभिन्न तरह के लकड़ी के, मिट्टी के और गत्ते से जो बेकार गत्ते होते हैं उनके घर, उनके मटेरियल से हमने गत्ते के घर बनाकर जगह जगह पर लगवाए हैं। जहाँ पर ये हमको एक और दो गौरैया दिखती हैं तो हम वहाँ पर हम इस तरह के घर लगवाते हैं जिससे कि उसकी प्रजाति को बढ़ाया जा सके। अब तक लगभग हम पाँच से सात हज़ार घर ये फ्री ऑफ कॉस्ट जगह जगह पर लगवा चुके हैं, लोगों को वितरित कर चुके हैं, जिसमें मेरे ख्याल से अगर हम उसको मल्टीप्लाई करें, क्योंकि गौरैया साल में पाँच छः बार बच्चे देती है तो कई गुना उसकी प्रजाति बढ़ चुकी होगी, क्योंकि अभी हमारे यहाँ पर जो घर लगे हुए हैं उनमें एक साल में लगभग तीन चार परिवार निकल चुके हैं। तो आप इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितने ज़्यादा इसकी संख्या बढ़ चुकी होगी।